नमस्कार दोस्तों आपका सुआगत है दोस्तों आपर सुबह से लेकर स्याम तक की सभी बड़ी कबरे बताई जाती है दोस्तों आपको बता दे कि मोधी सरकार की तरफ से एक बड़ा एलान किया गए इसके बारे में आपको पूरी जानकारी देंगे तो आपसे यही निवेद बthose के तेसे के पार्टा 11 लेट के राजे क कर देने के लिए मैं जारकंड के लोगों को धन्यवाद देता हूँ अगली ताजा बड़ी कब्रारिये जारकंड विदांस बाद चुनाओगे परिणाम को लेकर हाँ दोस्तों आपको बता दे कि CM रगुबर दास ने स्तीपा दे दिया है परदान मंत्री नरेंदर मोधी ने एमंत सोरेन को दी बदाई अगली ताजा बड़ी कब्रारिये जारकंड में बिजेपी की आरपर रावल गांदी ने पिये मोधी पर कटाक्स किये जारकंड में बिजेपी की आर के बाद कोंग्रेस के पूरुए देक्स रावल गांदी ने परदान मंत्री नरेंदर मोधी पर सीधे मला किया कोंग्रेस के नेता रावल गांदी ने परदान मंत्री नरेंदर मोधी पर कटाक्स करते वे का कि परदान मंत्री नरेंदर मोधी को देश को बताना चाहिए कि वह चात्रों के वाच क्यों दबा रहे हैं अगली ताजा बड़ी कबरारी देश बर में एक इदर पर मिलेगी बिजली दमेंदर परदान ने दिये संकेतें केंद्रिय मंत्री दमेंदर परदान ने देश बर में इलेक्ट्रोशेटी वीतरन को लेकर एक बड़ा बयान दिया है केंदर सरकार में पैंट्रोलेम एक प्राक दित क्या जाएगा एधर शरकार इस बात पर विचार कर रही है देश्मर में विजली के लिए एक ही टेरिब लागू क्या जाएगा अगर के अंदर अगली ताजा बड़ी कब्रारिये नारिता संसोधन कानुन को लेकर चल रे विरोध पर्दसन के बीचे अब कॉंग्रेस ने भी पूरी तरह से कमबर कसलिये इसी को लेकर कॉंग्रेस के अंत्री मद्यक सोनिया गांदी की निर्थत्वे में पार्टी की शिर्ज नेता सोमार को मात्मा गांदी की समादी स्तल राजगाट परें परेक्त्री तुए और सत्या ग्रह में बेठें इस सत्या ग्रह की दुरान सोनिया गांदी पूर्वे परदान मंत्री मनमाउन सिंग है और रावल गांदी ने सविदान की परस्तावना भी पड़ी अगली ताजा बड़ी कि अंदर बाजबा ने चत्तिसकड मद्दे परदे से राजिस्तान और माराष्टर में सत्ता गवा दिये अब जारकन में भी बिजेपी को आरका सामना करना पड़ा यानि इन बातों से लगता है कि जनता को बाजबा से मोह बंग हो गए बाजबा बले केंदर में दूसरी बार सरकार बना ली हो लेकि राजियों में वह लगातार आ रही है अगली ताजा बड़ी कब्रारी प्याज की केमतों में आने वाली बड़ी गिरावट है इन राजियों में पहुंचा 790 टन प्याज है हां दोस्तों आपको बता दे कि कुछ प्याज दिल्ली और अंदर पर दिसंबर की अंध तक आने की उमीद है इसे मैं देश के परमुक सहरों में प्याज की खुद्रा दाम 100 रुपे परती किलोग्राम चल रहे हैं अलांकि कुछ इंसों में तो प्याज 160 रुपे परती किलोग्राम है सरकार ने काय कि आने वाले अपते में ये प्याज 60-70 र पर देश का सम्मान करते हैं बाजबा को 5 वर्सों तक परदेश की सेवा करने का जो मोका दिया गया था उसके लिए हम जनता का अर्दे से अबार वेक्त करते हैं अगर दोस्तों मारे द्वारा दिये गई जानकारी आपको पसंद आती हैं तो आप एक बार वीडियो को लाइ इस वीडियो से आप संसोधिन नारिता कानून का बर्म दूर कर सकते हैं संसोधिन नारिता कानून से जोड़े बर्म को दूर करने के लिए बीजेपी ने एक वीडियो जारी किया हैं इस वीडियो को पार्टी के ट्विटर लेंडल में जारी किया गया हैं इस वीडियो के ज तो जूट और बरम फैलाने वाले राजनेती दल अपने बोट बैंक के स्वारत के लिए हमें आपस में यूँ लडाते रहेंगे चलिए दोस्तों आपको बता दे कि उस वीडियो में दो सक्स आपस में बात कर रहे हैं वीडियो में एक सक्स दूसरे से पूछता हैं कि क्या पूछने वाला सक्स कहता है कि क्या बरम फैलारा है वह बताता है कि जिस कानून में बार्त में रहने वाले किसी भी सक्स चाहे रहें इंदू या फिर बुस्लमान है उनकी ना नार्तियों को नारिता देने का नियम है इस वीडियो में एनर्ची को लेकर भी ब्रम दूर करने की कोशिस की गई है अगर दोस्तों आप ये वीडियो देखना चाहते हैं तो आप बीजेपी के ट्वीटर एंडल पर जाकर इस वीडियो को देख सकते हैं जिसका लिंक नीचे दिया हुआ है अगली ताजा बड़ी कबरा रही है इस वीजेशे एक पॉइंट बीच लाग किसानों से वापस लिए चैजार रुपे बूलकर भी नहीं करें ये काम हां दोस्तों आपको बता दे कि सरकार की कोशिचे की परदान मंत्री किसान समान नीदी स्केम का पैसा सही किसानों तक पहुंचे ये खबर किसानों के काम किये परदान मंत्री किसान समान नीदी के तैज सालाना चैजार रुपे का लाब लेने के लिए कुछ लोग गडबड़ी करने लगे हुएं ऐसे लोग सावधान हो जाएं मोधी सरकार उन लोगों पर सक्त हो गई है जिन्नों वापस ले लिए गए कर्शी मंत्राले की सुत्रों का कहना है कि इन अकाउंट में बीना वेरिफिकेशन पैसा जमा हो गया था इस स्केम का पैसा केंदर सरकार के खाते से किसान के बैंक अकाउंट में सीधे नहीं जा रहा है केंदर सरकार राजे के अकाउंट में पैसा में आने लगी सरकार की कोशी से कि स्कीम का पैसा सही किसानों तक पहुंचे यह बात अच्छी तरह से समझ लीजिए अगर आप किसान नहीं है और शेटिंग करके गलत तरीके से स्कीम का फायदा उठा रहे हैं तो और राल में आपको पैसा वापस करना होगा अगली ताजा ब कोदी की टीबनी सभी के सामने हैं कोन तै करेगा की कौन सही और कोन गलत हैं अगली ताजा बड़ी कब्रारिये बारतिय मोश्मिवाग से बारतिय मोश्मिवाग की चेतावनी में का गया है कि 24 दिसंबर और 25 दिसंबर को पंजाब भर्याना चंधिगड दिली और उत्री रा असार नहीं है बारतिय मोश्मिवाग की और से जारी चेतावनी में का गया कि उत्तर परदेश पंजाब हर्याना दिली चंधिगड मद्दे परदेश और पुर्वी उत्तर परदेश की लाकों में गना कोरा चाया रहेगा बारतिय मोश्मिवाग का कहना है कि आने वाले तेन को बता दे कि जन्ता दल के राश्टी देख से सर्ध यादो ने बारत और बाजवा को लेकर बड़ा बयान दिया हैं। उन्होंने का गिए जब से केंदर में बाजवा सरकार बने हैं। सर्द यादो आयोजित सविदान जाकरती यात्रा कारिय कर्म के देख्षता कर रहे थे यादो ने का कि एनर्सी देश के सविदान की विप्रीत है और इसे लोक तंतर के लिए एक अच्छा संकेत नहीं का जा सकता कारिय कर्म में परदेश बरके 150 से ज़्यादा सामाजिक संग् के मंत्री और आम आदमी पार्टी के संयोज कर्विंद केजरिवान ने एक बार फिर बीजेपी पर निसाना साधा है उन्होंने का कि दिल्ली में अनदिकर्थ कोलोनियों में रहने वाले लोगों के साथ एक बार सरकार ने दोगा किया है अगली ताजा बड़ी कबरारी अर् को नितिन कटगरी ने अर्थ वेस्ता को लेकर एक बड़ा बयान दिया ये दुरान उन्होंने नारिता संसोधन कानुन 2019 पर भी कोंग्रेस स्कुआर्ड आत ले लिया कटगरी ने अपने बासन में का कि के अंदर सरकार की चिंता गुस पेटियों को लेकर थी उन्होंने का कि सरकार का ये फैसला अफगानिस्तान पाकिस्तान औरे बांगला देश के अलबसंग एक सरनारतियों को नए देने के लिए था वह बारत की किसी भी मुसलिम के खिलाब नहीं है हम मुसलिम को बारत से बार निकानने की बात नहीं कर रहे हैं अगली ताजा बड़ी कबरा रहे ह सुसिल मोधी ने का कि नई बड़े की जेस्टी की दरें हां दोस्तों आपको बता दें की ब्यार के डिपटी सेम सुसिल कुमार मोधी ने जेस्टी स्लेव प्रस्तावित बदलाओ की ख़बरों को खारिश करते हुए का है कि जब तक जेस्टी रेनवीयो इस्ते नई हो जाता तब तक ऐसी कोई संभावना नहीं है उन्होंने का कि JST काउंसलिंग ने फैसला लिया है कि साल में एक बार दरों की समिक्षिया की जाएगी